What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudyLover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बात बहुत शानदार बोली गई है, अगर ये आप लोग इंप्लीमेंट करोगे तो सफलता आप लोगों के नजदीक आ जाएगी। सफलता इंसान को तब मिलती है जब उसके सपने उसके बहानों से बड़े हो जाते हैं। जब कोई इंसान अपने काम को करते हुए हमेशा बहाने बनाता है, यार इस रीजन की वजह से ना मैं ये काम नहीं कर पाया, यार वो टाइम इस टाइम पे ये सिचुएशन क्रिएट हो गई थी इसलिए मैं वो काम नहीं कर पाया। तो हमेशा आप लोगों के माइंड में बहाने सोचने के लिए हमेशा टाइम रहेगा, पर लेकिन काम करने के लिए टाइम नहीं बचेगा। तो अगर कुछ भी आप लोगों को अचीव करना है तो आप लोगों को अपना जो लक्ष्य है वो अपने बहानों से आप लोगों को बड़ा बनाना पड़ेगा। जब तक आप लोग बहाने खोजने में अपना दिमाग लगाओगे तब तक आप लोग कभी भी अपनी लाइफ में सक्सेस को अचीव नहीं कर पाओगे। और अब तो आप लोगों को पता भी है, कल एक छोटा सा नोटिफिकेशन भी आया UPSC की साइड से, जो कि अब ऑफिशियल हो गया है कि आप लोगों का जो एग्जाम है वो पोस्टपोन हो चुका है, यानी कि 31 मई को अब ये एग्जाम नहीं होने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो वहां पर बोली गई है वो ये है कि जब भी यहां पर आप लोगों को बताया जाएगा कि ये एग्जाम मान लीजिए आगे कभी होने वाला है डेट में, तो उस डेट के बीच में आप लोगों को पूरा एक महीना दिया जाएगा। यानी कि मान लीजिए अगर नेक्स्ट एग्जाम की डेट जो भी होगी आप लोगों को एक महीने पहले बता दिया जाएगा कि हाँ उस डेट में ये एग्जाम होगा, ताकि आप लोग मेंटली अपने आप को प्रिपेयर कर सकें। और ये डिसीजन कब आएगा? ये डिसीजन आएगा 20 तारीख को। अब ये सोचिए अगर 20 तारीख को भी डेट आती है तो अगली कम से कम लगाकर चलिए कि 20 जून से पहले आप लोगों का पेपर नहीं होने वाला है। और जहां तक मैं एक्सपेक्टेशन कर सकता हूं कि जो आप लोगों का एग्जाम होगा या तो एंड ऑफ the जुलाई में होगा या फिर अगस्त के स्टार्टिंग में होगा। ये बहुत ज्यादा चांसेस है कि या तो एंड ऑफ जुलाई या फिर अगस्त के स्टार्टिंग में आप लोग का एग्जाम हो। हालांकि डेट अभी यहां पर डिफाइन नहीं की गई है कि डेट क्या होगा। डेट 20 तारीख को यहां पर ये देखेंगे और 20 तारीख को भी तब यहां पर डिफाइन करेंगे जब UPSC एनालिसिस करेगी कि हाँ कोविड-19 के केस कैसे हैं, किस तरीके की सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सकता है, उसके बाद में उसको डिफाइन किया जाएगा। तो अब भी आप लोग अगर कोई बहाना बनाओगे तो फिर देखिए इसका कोई मतलब नहीं बनता है। आप लोगों को और एक्स्ट्रा टाइम मिल गया है, जिसने अब तक अपनी प्रिपरेशन ढंग से एक अच्छा जामा अपनी प्रिपरेशन को नहीं पहनाया था, फिर से आप लोग उसके ऊपर फोकस देकर चल सकते हैं। आज का जो आप लोग का मैप बेस्ड क्वेश्चन है, अच्छा कितने ऐसे बच्चे जिनको लगा है कि ये सही पोस्टपोन हो गया है और कितने ऐसे हैं जिनको लगा है कि ये गलत पोस्टपोन हो गया है, आप लोग भी अपनी राय बता सकते हैं। क्योंकि कल जब मैं ट्विटर पर मैंने देखा ये ट्रेंड कर रहा था। ट्विटर आप लोग देखिए अगर ज्वाइन नहीं कर रखा है तो वैसे खोल के देखते रहा करो, कई सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाएगी, क्योंकि वहां पर लेटेस्ट जो भी होता रहता है वो चीजें ट्रेंडिंग में आती रहती है जरा जरा सी देर में, इससे आप लोगों को अपडेट मिलती रहेगी। ठीक है, तो इसलिए मैंने भी इसीलिए ट्विटर ज्वाइन किया है ताकि वहां से चीजें जल्दी जल्दी अपडेट मिलती रहे और कुछ भी ऐसी अपडेट आ रही है तो आप लोगों तक पहुंचाता रहूं। ठीक है, तो आइए बात करते हैं अब यहाँ पर लेक उर्मिया, जो आज का आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है, जाकर मैप में नहीं हारेगा कहां पर लोकेटेड है, फिर इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu newspaper में, तो देखते हैं क्या क्या आज हम लोग को डिस्कस करना है।
तो यहाँ पर आर्टिकल है, आप लोगों को पता है कोविड-19 सब जगह छाया रहता है, तो कोविड-19 तो रहेगा ही रहेगा। इसके चलते एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम लोग यहाँ पर MPLADS scheme के बारे में जानेंगे। बहुत शानदार आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से लिखा गया है और कमियां खामियां बताई गई है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लेजिस्लेटिव जो यहाँ पर ये स्कीम है इनके लिए member of parliament local area development scheme, इसके बारे में डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा कहां से निकल कर आए और क्या क्या कंडीशन है और क्यों राइटर बोल रहे हैं 5 रीजन देकर कि इसको हटा देना चाहिए इस स्कीम को और क्यों गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे, गवर्नमेंट ने सही किया है यहाँ पर जो इसको सस्पेंड कर दिया है। तो यहाँ पर जो राइटर है वो चाह रहे हैं कि इसको आने वाले और 5 साल के लिए, क्या इसको आने वाले पूरे टाइम के लिए सस्पेंड कर दो, आखिर ऐसा क्यों है। आरोग्य सेतु ऐप के बारे में बात की जा रही है तो जानेंगे डिटेल में आखिर क्यों इसको लेकर यहाँ पर चिंताएं हैं, किस तरीके से यहाँ पर इसके बारे में बात की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कावेरी वाटर डिस्प्यूट है उसके ऊपर यहाँ पर ये आर्टिकल है, तो इसके ऊपर भी हम लोग नजर डालेंगे। बाकी जो भी यहाँ पर ये आर्टिकल है ये सारे कोविड-19 से रिलेटेड है। कोविड-19 के बाद में क्या करना चाहिए वो करना चाहिए, वही सारी बातें बताई गई हैं। ये ऋषि कपूर साहब से रिलेटेड है, अभी उनकी डेथ हुई आप लोगों को पता है, तो ये हमारे लिए वैसे इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। बाकी कोविड-19 से कैसे बाहर निकलना है, कोविड-19 क्या सिचुएशन क्रिएट करता है और किस तरीके से हम लोग ये चीजों को आगे लेकर चलेंगे, वही सारी बातें जो हजारों बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। एक ओवरव्यू फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पर देकर चलूंगा इसका, ठीक है। बाकी यहाँ पर ये है आप लोगों के सामने कार्टून जिसके ऊपर हम लोग अभी नजर डालेंगे और डेटा पॉइंट ये नहीं, दूसरे वाला डेटा पॉइंट मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जहां पर कंप्लीट आप लोग जो केसेज हैं उनको अंडरस्टैंड कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों के सामने कार्टून है, आप लोगों ने देखा होगा कल काफी ज्यादा फूल वगैरह बरसाए गए, ठीक है, जो डॉक्टर्स वगैरह थे उनके ऊपर। तो ये जो सिचुएशन है इसने दो तरीके के लोग क्रिएट कर दिए सोसाइटी में। एक तो वो लोग थे जो इसका एक तरीके से जो वो लोग जो यहाँ पर इसका एक तरीके से क्रिटिसाइज कर रहे थे कि ऐसे टाइम पर जब लोग मर रहे हैं, इवन हमारी जो आर्मी है उसके 5 जवान भी शहीद हो गए, इस टाइम पर क्या गवर्नमेंट को ये सारी चीजें शोभा देता है। और दूसरी तरीके से वो लोग थे जो यहाँ पर इसको सपोर्ट कर रहे थे, कह रहे थे कि चलो कम से कम अप्रिशिएशन तो यहाँ पर मिलता है डॉक्टरों को। तो ये कौन सी आप लोग किस कैटेगरी में आते हैं? यहाँ पर जो कार्टून में दिखाया गया ये दिखाया गया कि कई सारे वर्कर जो हैं वो यहाँ पर चल रहे हैं इस तरीके से कांटों पर चल रहे हैं एक तरीके से। कई सारे वर्कर जब वो एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहे हैं तो उनकी डेथ तक हो जा रही है, कई सारे लोगों की जान चली गई है और एक साइड में हम लोग फूल बरसा रहे हैं, तो ये कितने हद तक वाजिब है, तो इसके बारे में भी कई बार क्वेश्चन मार्क लगा है। आप लोग कौन सी कैटेगरी में आते हैं, ये फूल बरसाना सपोर्ट करते हैं येस या फिर नो, आप लोग अपनी कैटेगरी बता सकते हैं और एनालिसिस कीजिएगा क्या सही है क्या गलत है, आप लोग इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, ठीक है। आइए अब आगे चलता हूं। नेक्स्ट यहां पर थोड़ा सा एक केस के ऊपर नजर डाल लेते हैं। कोरोना वायरस के जो केस हो चुके हैं 36 लाख केस हो चुके हैं, 3.6 मिलियन टोटल यहां पर 2.5 लाख के करीब लोगों की जान जा चुकी है और ये वो खुशनसीब है जो यहां पर इससे रिकवर कर कर आ चुके हैं, यानी कि 11 लाख के करीब लोग, 11 क्या 12 लाख हो गए पूरा। USA जो है यहाँ पर 1.2 बिलियन यानी कि 12 लाख केस आ चुके हैं और लगभग पूरा 70,000 के करीब लोगों की जान अब तक जा चुकी है। बाकी Spain, Italy, UK, France, Germany, Russia, Turkey, Brazil, Iran, China, Canada, Belgium, Peru और यहां पर हमारी कंट्री भी आ गई है इंडिया, ठीक है। तो 46,000 हमारी कंट्री में केस आ चुके हैं जो कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं और टोटल मिलाकर यहां पर 1566 लोगों की जान अब तक जा चुकी है। महाराष्ट्र टॉप पर मेंटेन है 14,000 लोगों की केस के साथ में और 500 से ऊपर यहां पर डेथ हो चुकी है। बाकी गुजरात, दिल्ली, तमिलनाडु, राजस्थान, ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, पंजाब, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर, कर्नाटका, बिहार, ये सारे राज्य हैं जहां पर सबसे ज्यादा केस आप लोगों को हमारी कंट्री में देखने को मिल रहे हैं। तो ये थी इसके बारे में कुछ एक मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन जो कि आप लोग का आइडिया होना चाहिए। कई सारे बच्चे बोले थे सर बहुत टाइम लगा देते हो इसको एनालिसिस करने में, तो जल्दी जल्दी बताया करूंगा, कोशिश करूंगा कि 1 मिनट से कम कम टाइम में ही इसको आप लोगों को एक ओवरव्यू दे दूं, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो आर्टिकल है ये काफी इंपॉर्टेंट है, बात की जा रही है आरोग्य सेतु ऐप के बारे में। आप लोगों को मैंने अभी यहाँ पर एक लेक्चर लिया था स्पेशल, जिसमें मैंने आप लोगों को जोन के बारे में बताया था, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि हमारी कंट्री में 3 जोन क्रिएट किए गए हैं, जिसको बोलते हैं ग्रीन जोन, ऑरेंज जोन और इसी के साथ में रेड जोन। पर लेकिन इसी के साथ में एक और जोन क्रिएट किया गया था जिसको बोलता है कंटेनमेंट जोन। तो उस जोन में यह बोला गया कि आरोग्य सेतु ऐप जो है वो सबके मोबाइल में होना कंपलसरी है, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पर अगर कोई भी यहाँ पर इंडस्ट्री आज के डेट में ओपन की जाती है तो 33% जो लोग हैं उनके साथ में उसको ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर इन सब जो भी यहाँ पर जो लोग काम करेंगे इनके बेसिकली मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना चाहिए। यहाँ पर भी ये बात बोली गई, यानी कि आरोग्य सेतु ऐप जो है उसको कंपलसरी बनाया गया, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनके लिए भी कंपलसरी बनाया गया। आरोग्य सेतु ऐप से रिलेटेड ये बातें आप लोग याद रखिएगा। मैं सुरक्षित हूं, हम सुरक्षित हैं, भारत सुरक्षित है। प्रोटेक्ट वन, प्रोटेक्ट ऑल और प्रोटेक्ट इंडिया, ये बेसिकली कुछ लाइन यहां पर लिखी हुई है जो कि आप लोगों से पूछी जा सकती हैं। वाही आरोग्य सेतु ऐप, आखिर आरोग्य सेतु ऐप क्यों रखना है? यहां पर बोलते हैं कि प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप को और कम्युनिटी को कोविड-19 से। बोला जाता है कि ताकि ट्रैकिंग की जा सके, जो भी यहां पर कोविड-19 से कनेक्टेड है उनको देखा जा सके। इसी के साथ में यहां पर जो एडवाइजरी है यहां पर एक रिलीवेंट उसको भी यहां पर जारी किया जा सके, सेल्फ असेसमेंट यहां पर किया जा सके अगर किसी को कोई इन्फेक्शन है, और हेल्प और सपोर्ट भी यहां पर प्रोवाइड कराई जा सके। तो ये सारी बातें यहां पर गवर्नमेंट बोलती है कि आरोग्य सेतु ऐप आप लोग लेकर चलो। पर लेकिन अगर इस तरीके से किसी चीज को हम लोग अपनी कंट्री में कंपलसरी बनाते हैं तो सबसे पहले जरूरी है कि पूरी कंट्री में उसको इंप्लीमेंट करने के लिए कि पार्लियामेंट से आप लोग कोई लॉ यानी कि कोई नियम पास करके लेके आओ। पहले आप लोग पार्लियामेंट में उसको लेकर जाओ, फिर लोकसभा राज्यसभा से पास करा के प्रेसिडेंट के साइन लेकर आओ, फिर गजट में उसको नोटिफाई करो और उसके बाद में आप लोग बोलो कि हाँ अब ये कंपलसरी है। पर लेकिन गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा कुछ नहीं किया गया। गवर्नमेंट के द्वारा अपनी कोई एजेंसी से ये एक ऐप क्रिएट किया गया, करवाया गया और बोला गया सब इसको डाउनलोड कर लो। जबकि यहां पर गवर्नमेंट जो है उसको यहां पर अगर देखा जाए तो लगभग अगर आप लोग मान लीजिए अगर आज के डेट में हम अपनी कंट्री के बारे में बात करें तो 545 टोटल सीट हैं, 545 में से 2 नॉमिनेटेड हैं और जो इलेक्शन होते हैं वो होता है 543 के लिए। अब 543 में से अगर किसी को गवर्नमेंट, अगर 545 में से किसी को गवर्नमेंट बनानी है तो आप लोग देखते हैं कि 272 प्लस 1 सीट यहां पर ऐसी है कि यानी कि 273 सीट अगर किसी को मिल जाती है तो वो यहां पर पावर में आ जाएगा, गवर्नमेंट बना लेगा। तो बाकी की जो सीट बच गई अब वो तो यहां पर गवर्नमेंट एक तरीके से गवर्नमेंट के द्वारा चुने गए लोग नहीं, एक तरीके से उनके द्वारा गवर्नमेंट नहीं चुनी गई है, वो तो ऐसे लोग हैं जिनके द्वारा और पॉलिटिकल पार्टी को यहां पर वोट दी गई थी।
अब यहां पर गवर्नमेंट अगर कोई ऐसा काम कर रही है तो बाकी के जो लोग हैं जो उससे सहमत नहीं थे गवर्नमेंट से, उनको आप लोग कैसे सेटिस्फाई करोगे। तो डेमोक्रेसी के अंदर अगर कुछ भी आप लोग इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो पार्लियामेंट के थ्रू आप लोगों को आना चाहिए। पार्लियामेंट के थ्रू आने से क्या रहेगा, अगर कोई वहां पर होगा तो वो बिल को अपोज भी करेगा, हो सकता है कि वहां पर वो भी अपने कुछ सजेशन दे पार्लियामेंट के अंदर कि भैया ये इसके अंदर चेंज कर लो, ठीक है। फिर जब यहां पर इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा तो चीजें सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जा सकती हैं कि भैया देखो ये जो अभी यहां पर लॉ लाया गया ये सही है या फिर गलत है, तो सुप्रीम कोर्ट भी अपना चेक एंड बैलेंस का काम वहां पर कर सकता है। तो इस तरीके से प्रॉपर वे में काम होना चाहिए था, पर लेकिन ऐसा कुछ किया नहीं गया। यहां पर ये ऐप बना दिया और बोला सबने सबको डाउनलोड कर लो। और हमारी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, उनके द्वारा भी आकर इस ऐप का कई बार प्रचार किया गया कि ये ऐप जो है हर इंसान के मोबाइल में होना चाहिए। तो इसी के बारे में आप लोगों के लिए क्वेश्चन भी है। आरोग्य सेतु ऐप जो है यहाँ पर आज के डेट में वो एक तरीके से स्पार्क कर रहा है एक कंसर्न के तरीके से कि क्या ये मैंडेटरी है बिना लीगल बैकिंग, यानी कि इसके लिए कोई लोन नहीं है पार्लियामेंट में और फिर भी यहाँ पर इसको मैंडेटरी बना दिया गया है। तो ये आप लोगों को एक्सप्लेन करना है। तो ये आप लोगों का क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को आंसर देना है। इसका आंसर क्या देना है बेसिकली आप लोग देखिए, अब जो आप लोगों से डिस्कस करूंगा कुछ तो वो पॉइंट आप लोगों के होंगे और कुछ जो आप लोगों ने कभी पढ़े हो आगे पीछे जो भी आप लोगों ने सुना हो उसके बारे में आप लोग भी अपने पॉइंट आंसर राइटिंग में इंक्लूड कर सकते हैं। फिर से ये बात बोल दूं, जो मैं आर्टिकल डिस्कस कर रहा हूं कोई ऐसा कंपलसरी नहीं है कि उस आर्टिकल के इर्द गिर्द ही आप लोगों को आंसर लिखना है। उसमें से कुछ पॉइंट उठाइए, कुछ पॉइंट खुद से और भी सर्च कर सकते हैं, जो भी आप लोगों को सुटेबल लगे एक अच्छा आंसर आप लोगों को बेसिकली लिखना होता है। क्योंकि एग्जामिनर नहीं देखेगा कि आप लोगों ने कौन सा आर्टिकल पढ़ रखा है, एग्जामिनर तो ये देखेगा कि आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछा गया उसका आंसर उसको मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो इसीलिए आंसर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप लोगों को काम करना है। तो यहां पर अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डायरेक्टिव किया गया और ये भी एक मैंडेटरी यानी कि कंपलसरी है, ऐसा करना ही करना पड़ेगा। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए आरोग्य सेतु ऐप यहां पर होना चाहिए और ये जो आरोग्य सेतु ऐप है यहां पर ये एक तरीके से इसको कोई लीगल स्टैंडर्ड बैकिंग भी नहीं है, इसीलिए प्राइवेसी का कंसर्न यहां पर निकल कर आता है। और जब भी ये कहीं भी प्राइवेसी के बारे में कोई भी बात करे आप लोगों से, तुरंत आप लोगों के माइंड में एक केस आना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का, जो कि क्वेश्चन की फॉर्म में भी आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा चुका है और पूछा जा सकता है। कब का केस है ये? केस है 2017 का। हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट में एक केस पहुंचा जिसमें बोला गया कि हमारी कंट्री में जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड के चलते प्राइवेसी का हनन हो रहा है और एक तरीके से आधार कार्ड एक तरीके से यहाँ पर जिस तरीके से डेटा बार बार चोरी भी हो रहा था उसका आप लोगों ने देखा हो कई बार डेटा लीक हो जा रहा था, तो कितने हद तक सही है कि यहां पर आधार कार्ड जो प्राइवेसी के डेटा को हनन कर रहे हैं। तो केस पुट्टास्वामी केस आया हमारी कंट्री में निकल कर। केस पुट्टास्वामी केस के द्वारा यह बोला गया कि प्राइवेसी फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट बना दिया प्राइवेसी पार्ट थर्ड हमारे संविधान में, जिसमें आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक। तो आर्टिकल 21 यहां पर बोला गया कि राइट टू लाइफ, जैसे एक पर्सन पैदा होता है उसके साथ में उसकी प्राइवेसी भी पैदा हो जाती है, यानी कि प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट यहां पर बना दिया केस पुट्टास्वामी केस के बाद में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, हमेशा कहीं भी प्राइवेसी के बारे में बात करें ये केस आप लोगों को याद रखना है।
तो अगर आप लोग ऐसा कोई ऐप लाना चाहते हैं जिसमें सारी चीजें मैंडेटरी है तो आप लोगों को लॉ के थ्रू उसको लेकर आना है। ऐसा नहीं है कि आप लोग अपना मन किया कोई ऐप बना दिया, ये इस तरीके से गवर्नमेंट अपनी मनमानी नहीं कर सकती है। तो ऐप जो होना चाहिए, अगर आप लोगों को ऐसा कोई ऐप लाना भी है तो फिर उसको वॉलंटरी रखो, कंपलसरी नहीं रखना, आप लोग की कंपलसरी ऐप वो रखना है। तो ये तो एक तरीके से ऑथराइजेशन हो गया, यानी कि एक तरीके से दादागिरी होगी कि पार्लियामेंट से एक्ट भी नहीं लेकर आए, ना फिर कोई ऑर्डिनेंस लेकर आए, कोई लीगल बैकिंग नहीं है और आप लोग सबको बोल रहे हैं ये ऐप जो आप लोग डाउनलोड करो, तो ये सही तरीका यहाँ पर नहीं है। तो इस तरीके से यहां पर बात बोली जा रही है। तो अब यहां पर क्या पर्पज है, क्या फंक्शनिंग है, किस तरीके से यहां पर सेंसिटिव डेटा को प्रोटेक्ट किया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा, इसके बारे में कोई भी प्रॉपर गाइडलाइन नहीं है, कोई भी प्रॉपर लॉ की सपोर्ट नहीं है। तो कैसे आप लोग इसको इस तरीके से लेकर चल सकते हो। आगे बात करते हैं। अभी आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जो हमारी कंट्री में लॉकडाउन को एक्सटेंड किया गया है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा किसके थ्रू इसको एक्सटेंड किया गया है और किसके द्वारा एक्सटेंड किया गया है। तो हमारी कंट्री में ये काम की जाती है एमएचए के द्वारा, यानी कि होम मिनिस्ट्री के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, उसके द्वारा यहां पर इसको एक्सटेंड किया गया है। किसका यूज करके एक्सटेंड किया गया है, तो ये एक्ट है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट। एक्ट कब का है ये? यह है 2005 का। इस एक्ट को यूज करके इसको हमारी कंट्री में एक्सटेंड किया गया है, जो फिलहाल आप लोगों को देखने को मिल रहा है लॉकडाउन। इसमें मैंने जब आप लोगों के लिए एक स्पेशल लेक्चर लिया था, मैंने आप लोगों को कंटेनमेंट जोन के बारे में बताया था। कंटेनमेंट जोन कहां पर हो सकते हैं? कंटेनमेंट जोन जैसे हमारी कंट्री में 3 जोन है, रेड, ग्रीन और इसी के साथ में ऑरेंज। तो ग्रीन में तो कंटेनमेंट जोन होगा नहीं, क्योंकि ये वो जोन है जहां पर सबसे ज्यादा केस आप लोगों को देखने को मिलते हैं किसी पर्टिकुलर लोकल एरिया में। तो ये या तो ऑरेंज एरिया में होगा या फिर रेड एरिया में होगा। अब आप लोग ये पूछेंगे ग्रीन जोन में क्यों नहीं होगा? ग्रीन जोन में इसलिए नहीं होगा कि अगर ग्रीन जोन में कोई कंटेनमेंट जोन पा गया तो इसका मतलब वो ग्रीन जोन नहीं रहेगा, तुरंत वो ऑरेंज जोन में कन्वर्ट हो जाएगा। क्योंकि ग्रीन जोन का मतलब ये नहीं कि लास्ट 21 दिन में कोई भी केस वहां पर न आया हो, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग चीजों को क्लियर करके चला कीजिए माइंड में। तो बात क्या बोली गई है? बात सीधी सीधी ये बोली गई है कि यहां पर तो रेड जोन में हो गया या फिर ऑरेंज जोन में होगा। तो रेड जोन और ऑरेंज जोन के अंदर जो कंटेनमेंट जोन होगा, जहां सबसे ज्यादा केस पाए जाए, उससे एकदम लॉक किया जाएगा और वहां पर हर पर्सन के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना चाहिए। तो यहां पर भी इसको कंपलसरी बना दिया। जो पब्लिक सेक्टर स्टाफ है या ऑल एम्प्लॉय है, पब्लिक या फिर प्राइवेट जो भी काम कर रहे हैं, उनके मोबाइल फोन में भी यहां पर यह कंप्लीटली डाउनलोडेड ये ऐप होना चाहिए। तो इसके चलते जो इस तरीके से बातें बोली जा रही हैं, ये इसके चलते लोगों के द्वारा आवाज उठाई गई है। जो लॉयर हैं, एक्टिविस्ट हैं, उनके द्वारा बोला गया कि इसके चलते पायरेसी का कंसर्न हो सकता है। डेटा जो कलेक्ट किया जा रहा है वो ये जरूरी नहीं है यहां पर कि इसी के लिए यूज किया जाएगा, हो सकता है कि पब्लिक क्या मूव कर रही है, कहां पर क्या देख रही है, और भी अलग तरीके से उसको यूज किया जा सकता है या फिर मिस यूज किया जा सकता है। जैसे कि कांग्रेस के जो लीडर हैं राहुल गांधी, उनका भी नाम यहां पर आर्टिकल में दे रखा है। इनके द्वारा बोला गया कि सर्विलेंस टूल की तरीके से इसको यूज किया जा सकता है। जैसे चाइना में इसका मिसयूज किया गया, ऐसे हमारी कंट्री में भी मिसयूज किया जा सकता है। अभी आप लोगों ने कुछ दिनों पहले देखा होगा कि रघुराम राजन साहब की और राहुल गांधी साहब की बात हुई थी, तो उन दोनों ने बात की आपस में, ठीक है। तो बात की और ये देखा कि कंट्री की इकोनॉमी को कैसे सुधार सकते हैं और कैसे आगे लेकर चल सकते हैं। काफी अच्छे पॉइंट वहां पर बताए गए रघुराम राजन साहब के द्वारा, राहुल गांधी जी वहां पर क्वेश्चन पूछ रहे थे। तो ये सारी चीजें जो है बेसिकली अब यहाँ पर इनके द्वारा की जा रही है। देखिए अच्छे स्टेप है, अच्छी अपोजिशन होने का रोल प्ले इनको करना चाहिए, अच्छी बात है। पर लेकिन जब भी ऐसी चीजें देखता हूँ, जितने एक्टिव ये जब होते हैं अपोजिशन में बैठते हैं उतने एक्टिव मुझे ये समझ में नहीं आता उस टाइम पे क्यों होती है गवर्नमेंट में जब चीजें रहती हैं। ये गवर्नमेंट में रहे 10 सालों तक, तब वहां पर कुछ नहीं देखने को मिला, दुनिया भर के घोटाले देखने को मिले। तो उस टाइम पर ये एक्टिवनेस कहाँ जाती है, उस टाइम पर ये एक्टिविटी क्यों नहीं आती है इतनी अच्छी। आज की डेट में भी देख लो आप, इसकी डेट में अगर गवर्नमेंट को भी आप लोग देखो, जिस तरीके से अपोजिशन में रह के जितने एक्टिव थे उतने ज्यादा एक्टिव गवर्नमेंट बन जाती है तब नहीं रहते हैं। तो ये चीज सबसे बुरी देखने को मिलती है। यानी कि जो भी बात आप लोगों ने बोली उस टाइम पर यह बोला गया था कि हमारी कंट्री में मोदी जी के द्वारा ये जब यहां पर उस टाइम पर जब प्रचार कर रहे थे कि एक साल के अंदर अंदर, एक साल के अंदर या फिर शायद ऐसा बोला गया था 100 दिन के अंदर अंदर जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हमारी कंट्री में जिनके ऊपर क्रिमिनल एक्टिविटी के केस चल रहे हैं उनको जेल में पहुंचाया जाएगा, फास्ट ट्रैक केस बनाया जाएगा, सबको ऐसे कर दिया जाएगा। पर लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो जो जो बातें बोली जाती हैं वो एक्चुअली ग्राउंड लेवल पर होती दिखाई नहीं देती है। जैसे अपोजिशन में जाकर बैठ जाते हैं तुरंत चक्षु खुल जाते हैं। तो ये चीज बड़ी इरिटेटिंग लगती है। चलिए जो भी है, तो यहाँ पर इनके द्वारा सजेशन दिया गया कि हाँ हालांकि ये बात सही है कि गलत तरीके से यूज किया जा सकता है। जैसे चाइना में आप लोग देखो, चाइना एक ऐसी कंट्री है जहां पर कोई डेमोक्रेसी नहीं है, तो इस तरीके से हमारी कंट्री में चीजें सही नहीं है। हमारी कंट्री एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। तो आरोग्य सेतु ऐप जो है यहाँ पर ये क्वाइट पॉपुलर है क्योंकि 75 मिलियन के करीब जो लोग हैं वो ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर चुके हैं। यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह है कि 750 लाख लोग अब तक इसको डाउनलोड कर चुके हैं, यानी कि ये काफी लार्ज स्केल पर इसको लोग ऑलरेडी डाउनलोड यहां पर कर चुके हैं, ठीक है। 1 मिलियन is equal to ये होता है 10 लाख, ठीक है। तो यहां पर जो बात की जा रही है गवर्नमेंट जो अभी तक अगर आप लोग देखोगे बहुत सारी कंट्री इस तरीके के मोबाइल ऐप यूज कर रही है कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारी गवर्नमेंट है उसके द्वारा भी यहां पर इसको यूज किया जा रहा है कि कम से कम लोगों को यहां पर ट्रेस किया जा सके। तो देखिए अगर यहां पर इस तरीके से ट्रेस कर रहे हैं लोगों को, पर लेकिन लोगों को पता भी होना चाहिए कि उनको ट्रेस किया जा रहा है इस तरीके से। आप लोग ये क्या है कि अपने हिसाब से यहां पर लोगों को ट्रेस करोगे। तो सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी ये बोल रही है कि जो वर्ल्ड लेवल पर जो अच्छी अच्छी प्रैक्टिस हो रही है उनको हम लोगों को फॉलो करना चाहिए। हाँ बिल्कुल फॉलो करना चाहिए, पर लेकिन और भी तो चीजें हैं, जैसे कि यूरोपियन यूनियन के द्वारा बोला गया कि जो गाइडलाइन है यहाँ पर आज की डेट में ऐसा कोई ऐप अगर यूज किया जा रहा है तो वो वॉलेंट्री होना चाहिए, यानी कि साफ साफ बोल दिया गया है कि आप लोग ऐसा नहीं कर सकते कि आप लोग कंपलसरी बोले कि इसको डाउनलोड करो, वॉलेंट्री होना चाहिए वहां पर, और यूजर की जो प्राइवेसी है उसका ध्यान रखना चाहिए, कोई भी डेटा को गलत तरीके से उसका मिसयूज नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जब जब यहां पर इसका ऐप का जो काम था बेसिकली किस लिए कोविड-19 के लिए यूज किया जा रहा है, अगर कोविड-19 यहां पर खत्म हो जाता है तो उस ऐप को भी तुरंत बंद कर देना चाहिए, जो डेटा इकट्ठा किया था उसको एकदम डिलीट कर देना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आगे आप लोग उसको यूज करते रहो। तो ये बिल्कुल यूरोपियन यूनियन के द्वारा साफ साफ बोल दिया गया है। इसराइल के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहां पर स्टक डाउन कर दिया गया जो इमरजेंसी पावर यहां पर इंटेलिजेंस एजेंसी को दी गई थी कि फोन की लोकेशन को आप लोग ट्रेस करो, तो इनके द्वारा बोला गया कि बिना कोई एक्ट बनाए पार्लियामेंट में आप लोग ऐसी हरकत नहीं कर सकते, पहले पार्लियामेंट के अंदर एक्ट बनाओ तब आप लोग इसको इंप्लीमेंट करना। इसराइल के अंदर बोल दिया गया साफ साफ। ऑस्ट्रेलिया के अंदर बात करते हैं, ऑस्ट्रेलिया के अंदर अगर बात करें यहाँ पर जो ट्रेसिंग ऐप है उसके बारे में बात की, जो पायरेसी यहाँ पर प्राइवेसी का कंसर्न निकल के आया था, तो उनके द्वारा भी यहाँ पर ये इसके लिए अलग से ये यहाँ पर जो प्राइवेसी इंपैक्ट असेसमेंट करने की बात की जा रही है कि अगर ऐसा होगा तो इसका प्रॉपर असेसमेंट यहाँ पर किया जाएगा, तो उसके लिए प्रॉपर प्रोविजन इनके द्वारा बनाए गए हैं। पर हमारी कंट्री में इनमें से कोई भी ऐसा काम नहीं किया गया। हमारी कंट्री चल रही है चाइना की तर्ज पर, और चाइना में क्या है, चाइना में तो गवर्नमेंट ही सब कुछ करती है, वहां पर तो कोई बोल ही नहीं सकता। तो इस तरीके से चाइना की तर्ज पर चलना एक डेमोक्रेटिक कंट्री को कितना शोभा देता है, तो ये बात यहां पर बोल रहे हैं राइटर साहब। और राइटर भी यहां पर जिस तरीके से बातें बता रहे हैं वो कई तरीके से चीजें जो हैं वो कई सारे एंगल लेकर चल रहे हैं। एक तो यहां पर जो केस के बारे में बता दिया, ऊपर कौन कौन सी कंट्री यहां पर क्या कर रही है और हमारी कंट्री में क्या हो रहा है, तो सारी चीजों का एनालिसिस यहां पर किया जा रहा है। तो इसके चलते जो ऐप है, हो सकता है कि गवर्नमेंट की इंटेंशन जो हो अच्छी हो, अच्छी इंटेंशन के द्वारा उसको यहां पर ये एक तरीके से इंक्लूड किया गया हो, पर लेकिन यहां पर सारी चीजें सही तरीके से नहीं चलती है ना। आधार कार्ड के बारे में भी ये बोला जा रहा था, बाद में आधार कार्ड के साथ में क्या क्या चीजें होती हुई नजर आई, आप लोगों ने देखा पूरी कंट्री में क्या क्या बवाल हुआ आधार कार्ड को लेकर, ये हो गया आज वो हो गया, कल को ये कर दिया, तो वो सारी चीजें फिर कोर्ट को यहां पर इसके बेसिकली इंटरफेयर करना पड़ा, तब जाकर सिचुएशन यहां पर नॉर्मलाइज हुई। तो इस तरीके से अगर आप लोग इसके बेस पर यूज कर कर काम करना चाहते हैं पर सही है, पर लेकिन एक ऑर्डिनेंस ही लेकर आ जाओ, जरा सा टाइम लगेगा। वैसे तो आप लोग कई सारे ऑर्डिनेंस लेकर आ जाते हो, तो फिर इसके लिए ऑर्डिनेंस लेकर क्यों नहीं आए? तो उसके लिए आप लोग लेकर आ सकते हैं कि आप लोग जैसे कलर लेकर चल रहे हैं कि ग्रीन जोन में रखना है, रेड जोन में रखना है, ऑरेंज जोन में रखना है, तो ये कलर कोडिंग सही है, इफेक्टिवली इंप्लीमेंट कीजिए आप लोग। पर लेकिन ऐसा है कि आप लोगों को यहाँ पर प्राइवेसी का जो कंसर्न है उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा, उसको आप लोग एक तरीके से ऐसे नहीं छोड़ सकते। अपोजिशन के जो कंसर्न है कि इसको परमानेंट सर्विलेंस के लिए यूज किया जा सकता है, ये भी यहां पर आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा। और सफिशिएंट जो भी यहां पर डेटा आप लोग ले रहे हैं वो लिमिटेड एक्सेस होना चाहिए, ये नहीं कि किसी को भी उठाकर वो डेटा मिल जा रहा है, पता चला उसका मिसयूज किया जा रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर चीजों को देखना पड़ेगा। तो एटलीस्ट यहाँ पर लोगों को हार्म ना हो वो चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, प्रॉपर मेथड हो यहाँ पर। तो एक तरीके से रेस्पॉन्सिबल बिहेवियर आप लोगों को अपनी यहाँ पर काम को करना चाहिए। तो ये बात यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। I hope कि आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। अब एक अच्छा सा आंसर लिखने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप लोग SSC Banking की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग इसको निबंध के तौर पर ले सकते हैं, एक छोटा सा एसे लिख लीजिएगा। अगर आप लोग UPSC और स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग एक अच्छा आंसर लिखिएगा। स्टेट पीसीएस में 100 से 150 वर्ड और UPSC के लिए 200 से 250 वर्ड, ठीक है। तो अपने हिसाब से क्वेश्चन को कन्वर्ट कर लेना होता है। लिखना कहां पर है, एक ग्रुप है पूरा, 50,000 से ज्यादा लोग वहां पर ऐड हैं, अच्छे से आंसर लिख रहे हैं और दुनिया भर के क्वेश्चन भी पोस्ट किए जाते हैं। और कोशिश ये करो कि क्वेश्चन अच्छे पोस्ट करो, और कोई भी पोस्ट ऐसी लगती है आप लोगों या कोई पर्सन ऐसा लगता है जो वहां पर उल्टी सीधी हरकतें कर रहा है तो आप लोगों को तुरंत उसको रिपोर्ट करना है, ठीक है। अगर 10 से ज्यादा किसी को भी रिपोर्ट कर दिया जाएगा तो तुरंत उसको ग्रुप में से रिमूव कर दिया जाएगा। डेली ऐसे लोग हैं जिसमें से वहां 10 से 12 लोग जिनको रिमूव किया जाता है अगर कोई भी उल्टी सीधी हरकतें करता है, ठीक है। तो वो मैं नहीं करता हूं, वो आप लोग करते हैं। जिसको 10 से ज्यादा रिपोर्ट कर दिया मैं तुरंत उसको रिमूव कर देता हूं, ठीक है। तो अगर आप लोग ऐसा कर रहे हैं तो कंटिन्यू उसको करते रहिए और एक अच्छा माहौल ग्रुप में बनाकर रखिए, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल को समझने के लिए आप लोगों को साउथ इंडिया को थोड़ा देखना पड़ेगा, खासकर अगर आप लोग बात करें इस पर्टिकुलर एरिया पर हम लोग नजर डालेंगे, ठीक है। तो क्या क्या है यहाँ पर समझ लेते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर कावेरी रिवर के बारे में, CAUVERY, ठीक है, कावेरी रिवर, कई बार आप लोगों ने इसका नाम सुना होगा। इसके लिए पहले आप लोग थोड़ा सा ये डेटा देखें तब आप लोग ढंग से समझ पाएंगे। एक ट्रिब्यूनल था 2007 में, उसका डिसीजन आया तो उसने बोला कि किस किस को कितना पानी मिलना चाहिए कावेरी रिवर का। तो कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला और पौंडीचेरी, ये पर्टिकुलर एरिया है जहां पर पानी का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। कर्नाटका को यहां पर ये मिलता है 270 के करीब बात की जा रही थी, ये था मिलियन क्यूबिक फीट वाटर, ठीक है, तो 270 मिलियन। सबसे ज्यादा मिलता है तमिलनाडु को 419, और फिर यहां पर मिलता है केरला को यहां पर लगभग 30, और यहां पर 7 जो यहां पर मिलता है ये मिलता है पौंडीचेरी को। पर लेकिन फिर 2018 में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया तो सुप्रीम कोर्ट ने चीजों को थोड़ा सा यहां पर चेंज किया, और जो चीजों को यहां पर चेंज किया गया उसमें यहां पर जो सबसे ज्यादा मिल रहा है वो अभी तमिलनाडु को मिल रहा है, 19 से घटाकर 440 को कर दिया, क्योंकि यहां पर जो पर्टिकुलर कर्नाटका के लिए थोड़ा यहां पर बढ़ाया गया। रीजन उसका ये था कि कर्नाटका को थोड़ी चीजें अच्छे से मिल सके, तो कर्नाटका को यहां पर बढ़ाया गया, खासकर बेंगलुरु को ध्यान में रखते हुए। इसी के साथ में इन दोनों में कोई चेंज नहीं किया गया। तो ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है यहाँ पर, लेकिन इसको इंप्लीमेंट भी करना है, देखना भी है कैसे काम चलना है। तो बात जो की जा रही है अभी news में क्या है, कावेरी वाटर अथॉरिटी जो है यहाँ पर उसको बोला जा रहा है वो पतवारहीन एक बॉडी है, यानी कि ये नहीं पता था अब तक वो किस बॉडी में, किस मिनिस्ट्री के अंडर थी, अब इसको मिनिस्ट्री के अंडर में ला दिया गया है। तो इसलिए यहाँ पर जो साउथ इंडिया के जो राज्य हैं उनको थोड़ी सी एक तरीके से दिक्कत हुई है इससे। तो समझ लीजिए एक बार, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला और पौंडीचेरी। तो कर्नाटका यहाँ पर हो गया, तमिलनाडु यहाँ पर हो गया, केरला यहाँ पर हो गया, और पौंडीचेरी को जब आप लोग देखेंगे तो पौंडीचेरी को आप लोग याद रखिएगा अलग अलग एरिया में डिवाइड होती है यहाँ पर। जैसे यहाँ पर आंध्र प्रदेश के अंदर आप लोग यहाँ पर इसका ये है यनम, इसको यनम पुदुचेरी बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पुदुचेरी आप लोगों को तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, क्राइकल पुदुचेरी आप लोगों को यहाँ पर तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, और एक और है पुदुचेरी यहाँ पर मेहे पुदुचेरी, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। जो पुडुचेरी है उसके टोटल मिलाकर 4 डिस्ट्रिक्ट होते हैं और 4 डिस्ट्रिक्ट 3 अलग अलग राज्य में फैले हुए हैं, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अब समझ लेते हैं ये आर्टिकल news में किस लिए है। आर्टिकल news में इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 24 अप्रैल के दिन एक डिसीजन लिया गया। डिसीजन क्या था? डिसीजन ये था कि कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी को हमारी कंट्री में जो नई मिनिस्ट्री अभी बनाई गई थी, जल शक्ति मिनिस्ट्री 2019 के इलेक्शन के बाद में, उसके अंदर डाल दिया जाए। तो जब यह डिसीजन लिया गया 24 अप्रैल को, उसी के चलते यहां पर जो सेवरल जो राज्य हैं, खासकर पॉलिटिकल पार्टी है, उनको यहां पर दिक्कत हो गई। उन्होंने बोला कि सेंटर के अंदर अगर इसको रखेंगे आप लोग तो ये एक तरीके से तोता बन जाएगी, ये बॉडी सेंटर के हिसाब से यहां पर काम करेगी, तो ये इस तरीके से सेंटर के अंडर में नहीं होना चाहिए। तो जो कावेरी वाटर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है यहां पर, ये जो क्रिएट की गई थी सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के ऊपर। मैंने आप लोगों को अभी बताया, यहां पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था 2018 में, उसके द्वारा बोला गया कि पानी ऐसे मिलना चाहिए। और यहां पर ये जो बॉडी बनाई गई इसका पर्पज क्या था? इसका पर्पज ये था कि यहां पर जिस तरीके से भी बारिश होती है, मानसून का असेसमेंट करिए और मानसून को देखिए जैसी बारिश हो रही है और उसके बेस पर फिर पानी का डिस्ट्रीब्यूशन करती रही यहां पर। तो ये काम इसको दिया गया बेसिकली बॉडी को। अगर आप लोग यहां पर आर्ग्यू करते हैं कि जून 18 से लेकर मई 2019 तक का हमारी कंट्री में ये जो मिनिस्ट्री थी, अभी अगर नई मिनिस्ट्री बनाएगी जिसको आप लोग जल मिनिस्ट्री बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो मिनिस्ट्री बनाएगी यहाँ पर जल शक्ति मिनिस्ट्री, तो जल शक्ति मिनिस्ट्री जो है यहाँ पर ये एग्जिस्टेंस में आई। तो उससे पहले जो था कावेरी वाटर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है बेसिकली ये किसी के अंडर में नहीं थी यहाँ पर, ठीक है। फिर इसको इस मिनिस्ट्री के अंडर में ला दिया गया। तो कई सारे ये आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं कि इस तरीके से आप लोग नहीं ला सकते इसको किसी मिनिस्ट्री के अंडर में, पर लेकिन राइटर जो है यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को। वो बोल रहे हैं कि देखिए अगर कोई भी बॉडी है वो किसी न किसी मिनिस्ट्री के तो अंडर में आएगी, अगर मिनिस्ट्री के अंडर में नहीं आएगी तो कैसे काम करेगी, किसी न किसी के तो अंडर में आप लोगों को लाना पड़ेगा। ये बोलना कि इसको मिनिस्ट्री के अंडर में नहीं लेकर आना है तो ये कितने हद तक वाजिब है, ये यहां पर सही नहीं है। बोला जा रहा है कि ये वीक आर्ग्यूमेंट है अगर आप लोग इसको ऐसे बोलते हैं, क्योंकि कोई भी बॉडी होगी अगर इस तरीके से काम करेगी तो किसी न किसी मिनिस्ट्री के अंडर में उसको लाना ही लाना पड़ेगा। तो ये फालतू की इस तरीके से जो जद्दोजहद आप लोग कर रहे हैं। अगर पहले वाली कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी से अगर पहले की बात करते हैं तो कावेरी रिवर अथॉरिटी हुआ करती थी हमारी कंट्री में, जो कि 1998 से लेकर 2013 तक काम करके गई। वहां पर भी जो प्राइम मिनिस्टर थे वो चेयरमैन थे, चीफ मिनिस्टर जो थे जहां जहां से ये होती हुई जाती है वो इसके मेंबर थे, और यूनियन मिनिस्टर वाटर रिसोर्स इसको एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल करते थे। तो प्राइम मिनिस्टर तो काम करेंगे नहीं, कंट्रोल कौन करेगा यहां पर, वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री कंट्रोल करेगी। तो आज की डेट में भी तो वही किया गया, कौन सा नया इसमें चेंज किया गया है। तो यहां पर यह बोल रहे हैं कि आज की डेट में भी इसको इसी मिनिस्ट्री के अंडर में डाला गया, बस अब डायरेक्ट बोल दिया, पहले इनडायरेक्ट वे में ये काम कर रही थी, तो ये सही तरीका नहीं है। इस तरीके से आप लोग फालतू की बातों पर जो यहां पर इस तरीके से बातें कर रहे हैं। तो यहां पर बोला जा रहा है कि एक तरीके से जो चेयरमैन होते हैं वो तो पार्ट टाइम एक तरीके से हेड होते हैं, बाकी तो काम कौन करता है, बाकी तो काम यही करेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जिसके हाथ में रहेगा। तो ये यहां पर ये बोल रहे हैं कि एक्चुअल में जो प्रॉब्लम है उसके ऊपर आप लोग बात ही नहीं कर रहे हैं, बात किसी और चीज के ऊपर कर रहे हैं। यानी कि जो यहां पर 8 inter state river water bodies है हमारी कंट्री में, वो भी जल शक्ति मिनिस्ट्री के अंडर में है। तो फिर इसको जल शक्ति की मिनिस्ट्री के अंडर में अगर ला दिया जाए तो क्या दिक्कत है, तो ये भी आनी चाहिए। तो ऐसा कुछ नहीं है जो आप लोग बोल रहे हैं वो एक सही तरीका नहीं है यहां पर चीजों को रखने का। कावेरी वाटर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है वो अदर 4 बॉडी जैसे कि Krishna Godavari water management body हो गए, इसी के साथ में और भी कई सारी जैसे आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद में इनको भी किसी न किसी मिनिस्ट्री के अंडर लाया गया, जैसे कि जल शक्ति मिनिस्ट्री। तो यहां पर आप लोग जो बोल रहे हैं वो सही तरीका नहीं है बोलने का। जो आप लोगों को बोलना चाहिए वो क्या बोलना चाहिए, अब उसके बारे में यहां पर बताते हैं राइटर कि देखिए यहां पर जो कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उसको एक मिनिस्ट्री के अंडर में लाया गया है। उसका प्रोसीजर क्या है वो तो चेंज नहीं किया गया है, जैसे उसका कैरेक्टर था, उसके फंक्शन थे, वो कैसी पावर थी, वो तो सारे ऐसे कैसे हैं जैसे पहला सुप्रीम कोर्ट के अप्रूवल के द्वारा दिया गया था, उसके फंक्शन में कोई भी चेंज ऐसा नहीं लाया गया है। आप लोगों को तो सेंटर को ब्लेम करना चाहिए, इसलिए ब्लेम करना चाहिए कि Kaveri water management body function ही नहीं कर रही है अब तक। क्यों? क्योंकि इसका कोई फुल फ्लेज्ड कोई चेयरमैन नहीं है अब तक इसके पास में। तो आप लोगों को तो इस बात पर इश्यू उठाना चाहिए कि इसका अब तक कोई फुल फ्लेज्ड चेयरमैन क्यों नहीं बनाया गया है, ये कंप्लीटली फंक्शन क्यों नहीं कर रही है, बना तो दी गई है पर फिर भी ये पेपर पे ही पड़ी हुई है, अब तक ये इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो रही है, इसके ऑपरेशन क्यों नहीं चल रहे हैं। साउथ वेस्ट मानसून आ रहा है अभी हमारी कंट्री में, तो इसको प्रॉपर काम करने के लिए तैयार किया जाए। तो वो इश्यू है जिनके ऊपर आप लोगों को बात करनी चाहिए। आप लोग फालतू की बात करें कि इसके अंदर इसको ला दिया गया, क्या कर रहा है, वो तो आएगी किसी न किसी के अंदर।
तो ये बात यहां पर बोली गई है। तो लेटेस्ट जो यहां पर आप लोगों को काम करना था पॉलिटिकल पार्टी को कि हर एक चीज को पॉलिटिसाइजेशन करना ये सही तरीका नहीं है। कोई भी बात हो जाए उठाकर उसको पॉलिटिसाइज करना स्टार्ट कर देते हैं, और खासकर वाटर का इशू जो कि एक तरीके से किसानों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एक तरीके से लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पीने का पानी नहीं मिल रहा है लोगों को, इस तरीके के इशू को आप लोग पॉलिटिसाइजेशन करते हैं तो ये एक तरीके से गंदी पॉलिटिक्स हो जाती है। फिर इससे थोड़ा ऊपर उठकर इंसान को काम करना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टी को रियलाइज करना चाहिए कि इलेक्ट्रोल गेन या फिर लॉस के अलावा भी कुछ और चीजें होती हैं, उनका एग्जैक्ट इशू के ऊपर यहां पर रहना चाहिए, क्योंकि ये लाइफलाइन मानी जाती है राइस बॉल, जो कि तमिलनाडु के अंदर आप लोगों को देखोगे अगर, जो एक तरीके से हमारी कंट्री में काफी लार्ज स्केल पर जो चावल प्रोड्यूस किए जाते हैं तो उसकी लाइफलाइन मानी जाती है। तो लोगों के बारे में आप लोग कम सोचते हैं, अपनी पॉलिटिक्स के बारे में ज्यादा सोचते हैं, तो ये सही तरीका नहीं है यहाँ पर इस तरीके से। तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बारे में किस किस राज्य को कावेरी वाटर पानी का फायदा पहुंच रहा है, तो ये डायरेक्ट प्रीलिम्स में भी आप लोगों के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो अच्छा टाइम है, अच्छे से टाइम लेकर चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट करके चलिए और अपना अच्छे से चीजों का ध्यान रखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। बात की जा रही है member of parliament local area development scheme के बारे में, समझेंगे इसके बारे में। जो राइटर है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जगदीश एच कोचर साहब है यहाँ पर। ये कौन है? ये है यहाँ पर IIM Ahmedabad के प्रोफेसर, ठीक है, डीन एंड डायरेक्टर, जो कि यहाँ पर फॉर्मर थे, मतलब ये काफी एक ज्ञाता आप लोग बोल सकते हैं जिनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। तो इनके द्वारा 5 सजेशन दिए गए हैं क्यों हम लोग को यहाँ पर ये MPLAD जो स्कीम है उसको हटाना चाहिए। तो इसको हटाने की बात बाद में करेंगे, पहले आप लोग ये समझिए कि MPLAD scheme है क्या। हमारे कंट्री में एक स्कीम लाई गई जिसको बोला गया member of parliament local area development scheme. Member of parliament कौन होते हैं? जिनको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में MP बोलते हैं, और हिंदी में इनको क्या बोलते हैं आप लोग? सांसद। क्यों? क्योंकि ये संसद यानी कि पार्लियामेंट में जाकर बैठते हैं। दूसरे एरिया होते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसको आप लोग MLA बोलते हैं, उनको क्या बोलते हैं? उनको विधायक जी आप लोग बोलते हैं, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। तो MP और जो MLA है उनमें अलग अलग रहिएगा, सांसद और विधायक में डिफरेंस आप लोगों को पता होना चाहिए। कई सारे बच्चों के माइंड में कंफ्यूजन होता है। तो सांसद होता है संसद में बैठता है, विधायक होता है स्टेट के अंदर असेंबली में बैठता है, ठीक है। आगे चलते हैं। तो यहां पर जो बात की जा रही है, हम लोग MPLAD scheme के बारे में बात करेंगे। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि सांसद का लोकल एरिया, जो भी एरिया की कॉन्स्टिट्यूएंसी होगी उसके डेवलपमेंट के लिए जो पैसा दिया जाता है, ये स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाई गई 23 दिसंबर 1993 यानी कि 1993 में ये स्कीम लाई गई। और स्टार्टिंग में इस स्कीम को किस मिनिस्ट्री के अंडर में रखा गया? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में रखा गया। पर फिर आगे चलकर देखा गया कि यहां पर इसके एरिया में नहीं, क्योंकि रूरल डेवलपमेंट की तो ज्यादा बात की नहीं जा रही है और भी कई सारे एरिया में डेवलपमेंट किया जाता है, तो इसको ministry of statistics and programme implementation के अंडर में डाल दिया गया एक साल के बाद ही। तो याद रखिएगा, पहले मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर थी, फिर ministry of statistics and programme implementation के अंडर में इसको ला दिया गया। किसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था? PV Narasimha Rao साहब के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था।
सॉरी, ठीक है, कई बार ना ज्यादा बोलने के चक्कर में सांस लंबी है कह देता हूँ, तो कई बार ऐसे चक्कर। चलिए ठीक है, अब सही है। तो पीवी नरसिम्हा राव साहब जो है प्राइम मिनिस्टर थे जिनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया। अब मान लीजिए कोई राज्यसभा का मेंबर है, ठीक है, तो वो कोई भी डिस्ट्रिक्ट चूज कर सकता है जो उसका स्टेट इलेक्शन है जहां से वो चुनकर आया उसके अंदर में, ठीक है। नॉमिनेटेड मेंबर जो यहाँ पर लोकसभा राज्यसभा के अंदर में, वो क्या कर सकते हैं, वो पूरी कंट्री में कोई भी डिस्ट्रिक्ट चूज कर सकते हैं। यानी कि राज्यसभा का जो एमपी रहेगा वो पूरे अपने राज्य के अंदर कोई भी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चूज कर सकता है। जो यहाँ पर नॉमिनेटेड मेंबर रहेंगे पूरी कंट्री के अंदर कोई भी डिस्ट्रिक्ट चूज कर सकता है। पर लेकिन जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहेंगे, यानी कि जो चुन के गए हैं, वो अपनी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी में यहां पर चीजों को चूज करेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। आगे बात करते हैं, जो एमपी है वहां पर वो इसके अलावा भी 25 लाख जो है वो पर ईयर आउटसाइड अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के खर्च कर सकते हैं। अगर नेशनल यूनिटी के बारे में बात की जा रही है, हार्मनी के बारे में बात की जा रही है, फर्टर्निटी के बारे में बात की जा रही है, यानी कि ब्रदरहुड, भाईचारा, हार्मनी, शांति बनाए रखना, कंट्री को एकता करने वाली बातें, अगर कहीं पर ऐसा इन्वेस्टमेंट करना है तो ये 25 लाख का इन्वेस्टमेंट ऐसा कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट नहीं बोला जाएगा, हालांकि डेवलपमेंट फंड है ये। तो यहां पर स्टार्टिंग में इसके बारे में समझिए, क्या स्टार्टिंग से यहां पर इतना पैसा दिया जाता था जो आज दिया जाता है। आज की डेट में इसको 5 करोड़ रुपए दिए जाते हैं हर साल। 5 करोड़ रुपए हर साल, मतलब 5 साल में 25 करोड़ रुपए। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को 25 करोड़ रुपए मिलते हैं 5 साल में डेवलपमेंट के लिए। तो इसके बारे में अगर बात करूं तो 5 लाख रुपए दिए जाते थे 1993 से 1994 के लिए, 5 लाख रुपए दिए गए थे स्टार्टिंग में हर साल। फिर इसको बढ़ाकर 1998 से 1999 में 2 करोड़ रुपए कर दिया, और फिर इसको बढ़ाकर 5 करोड़ रुपए कर दिया गया 2011-12 में, और आज की डेट में 5 करोड़ रुपए यहां पर दिए जा रहे थे। कोविड-19 का जैसे यहां पर बीमारी फैली तो ये जो 5 करोड़ रुपए दिए जा रहे थे इनको 2 साल के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। तो इसके बारे में भी मैं आगे से बात करूंगा। ये जो पैसा इनके पास में जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के, तो ये पैसा डायरेक्ट इनके हाथ में नहीं जाता है, ये पैसा डायरेक्ट जाता है डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के हाथ में, यानी कि जो डीएम होते हैं उनसे यहां पर ये बेसिकली इंप्लीमेंट किया जाता है, तो डायरेक्टली मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के हाथ में नहीं जाता है। पर लेकिन इसके बारे में भी यहां पर अभी बात करूंगा मैं जब आर्टिकल में आगे बात करेंगे कि यहां पर कहने के लिए डीएम के हाथ में है, काम तो यहां पर एमपी के हिसाब से ही करेगा, क्योंकि कोई भी डीएम क्यों ना हो किसी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कोई रेयर कोई एक आधा ऐसा होगा जो कि यहां पर एमपी के खिलाफ में जाकर बात करेगा, वरना सब यहां पर इनके हिसाब से काम करते हुए आप लोग को नजर आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट एक पॉइंट आप लोगों के लिए बन सकता है, ये जो फंड है ये नॉन लैप्सेबल फंड है, यानी कि इस साल 5 करोड़ रुपए दिए, अगर 5 करोड़ रुपए में से 1 करोड़ रुपए खर्च किए और 4 करोड़ रुपए बच गए, अगले साल फिर 5 करोड़ रुपए आएंगे तो 9 करोड़ रुपए बन जाएंगे। 9 करोड़ रुपए में से इन्होंने 2 करोड़ रुपए खर्च कर दिए, 7 करोड़ रुपए रह गए, अगले साल फिर 5 करोड़ रुपए आएंगे तो ये कितने बन गए, 12 करोड़ रुपए बन गए। तो 12 करोड़ रुपए में से इन्होंने 1 करोड़ रुपए खर्च कर दिया, 11 करोड़ बच गए, अगले साल फिर 5 करोड़ आएंगे तो ये 16 करोड़ रुपए बच गए, बन गए। तो यानी कि नॉन लैप्सेबल है। लैप्सेबल का मतलब क्या होता है, 5 करोड़ रुपए दिए, एक साल के अंदर अंदर खर्च करो, आप लोगों ने 1 करोड़ रुपए खर्च किए, 4 खर्च नहीं किए तो ये खत्म, ये फिर से गवर्नमेंट के पास में चले जाएंगे, बाकी अगले साल 5 करोड़ रुपए मिलेंगे, पिछले वाले गायब हो गए, उसको बोलते हैं लैप्सेबल फंड, ठीक है। तो ये नॉन लैप्सेबल नेचर का बना रखा है ताकि ये इसको ढंग से यूटिलाइज किया जा सके।
आगे बात करें टॉप राज्य जो खर्च करने वाले हैं, तेलंगाना, सिक्किम, छत्तीसगढ़, केरला और वेस्ट बंगाल, ये टॉप खर्च करने वाले राज्य हैं। बॉटम खर्च करने वाले राज्य कौन से यहाँ पर? ये है उत्तराखंड, त्रिपुरा, झारखंड और राजस्थान और उड़ीसा, ये बॉटम खर्च करने वाले हैं, यानी कि सबसे कम खर्च किया गया है। MPLADS scheme के बारे में अगर बात करें, ये जो सेक्टर चूज करते हैं रेलवे, रोड, पाथवेज, ब्रिज या अदर पब्लिक जो एक्टिविटीज होती हैं उनके लिए सबसे ज्यादा जाते हैं यहां पर रेलवेज, रोडवेज के लिए। एजुकेशन, हेल्थ, वाटर सैनिटेशन जिसके लिए मेनली ये फंड बनाया गया था, वहां पर ये फंड बहुत कम जाता है, तो इसके लिए भी इसका क्रिटिसिज्म होता है। अब यहां पर राइटर क्या क्या बोलते हैं उनको समझ लेते हैं। 5 पॉइंट बताएंगे राइटर यहां पर, पांचों पॉइंट को समझेंगे। पहले यहां पर यह समझिए आखिर ये news में किस लिए है। news में इसलिए यूनियन कैबिनेट यानी कि हमारी कंट्री की सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बोला गया 30% यानी कि 30% तो सैलरी कट की जाएगी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, यानी कि हमारे जो सांसद साहब हैं। इसी के साथ में 2 साल के लिए सस्पेंड कर दिया गया है जो member of parliament local area development fund है उसको, ठीक है, यानी कि इस स्कीम को यहां पर ये कम कर दिया गया है। और ये जो पैसा जाएगा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यानी कि CFI के अंदर जाएगा, जिसको आगे कोविड-19 के लिए यूज किया जाएगा। ये स्टेप गवर्नमेंट के द्वारा उठाया गया। तो कई सारी ऑपोजिशन पार्टी के द्वारा क्रिटिसाइज किया गया। इसका रीजन क्या था? उनके द्वारा यह बोला गया कि ये फंड बोला तो जा रहा है कि यहां पर यूज किया जाएगा, पर लेकिन हो सकता है कि ये फंड उन राज्य में यूज किया जाए जो राज्य में यहां पर प्रेजेंट गवर्नमेंट यहां पर पावर में है, उन राज्य में कम यूज किया जाए जहां पर प्रेजेंट गवर्नमेंट पावर में नहीं है। तो ये क्रिटिसिज्म किया गया था स्टार्टिंग में। तो हाँ, कई बार गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा काम किया जाता है और ऐसा नहीं है कि ये प्रेजेंट गवर्नमेंट ही ऐसा कर रही है। पास्ट में जो भी गवर्नमेंट होती है वो हमेशा कोशिश करती है कि जिस राज्य में उसके पावर है वहां पर जाकर खर्चा करे। तो ये तो एक तरीके से ह्यूमन टेंडेंसी है, ठीक है। तो इसके चलते जो अपोजिशन वाले लोग हैं वो ये बोल रहे थे कि पैसा तो हमारा भी छिन गया, अब हमारे एरिया में खर्चा होगा या नहीं होगा इसकी क्या गारंटी है। तो गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया गया। तो member of parliament local area development जो है वो 2 साल के लिए जो सस्पेंड की गई कैबिनेट के द्वारा, ये इसका अपोजिशन काफी लार्ज स्केल पर किया गया। पर लेकिन जो यहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो सस्पेंड की गई है 2 साल के लिए MPLADS, तो यहाँ पर जो राइटर है वो बोल रहे हैं इसको कंप्लीटली अबोलिश कर देना चाहिए, कि ऐसा कोई होना ही नहीं चाहिए कि इसको यहाँ पर इस तरीके का कोई फंड मिलना चाहिए। इसका रीजन क्या है, तो रीजन आप लोग समझिए एक एक कर कर। 5 रीजन है, बड़े ही प्यारे से, पांचों के पांचों रीजन के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहला रीजन तो यहाँ पर यह, अगर आप लोग यहाँ पर पैसा दे रहे हो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहां बैठते हैं? पार्लियामेंट में बैठते हैं। क्या काम करते हैं वो? वहां पर एक तरीके से लॉ डेवलपमेंट का काम करते हैं, यानी कि वो नियम बनाते हैं, कानून बनाते हैं, तो ये लेजिस्लेटिव का काम करते हैं वहां पर, ठीक है। अगर यहां पर लेजिस्लेटर जो है आप लोग उनको पैसा दोगे तो वो एग्जीक्यूटिव के एरिया में आ जाएंगे, यानी कि एग्जीक्यूटिव के फंक्शन में वो टांग अड़ाने लगेंगे। एग्जीक्यूटिव के फंक्शन में अगर टांग अड़ाने लगे तो जो पावर ऑफ सेपरेशन वाली बात है कि अपना लॉ बनाने वाले को काम अपना करना चाहिए, इंप्लीमेंट करने वाले को अपना काम करना चाहिए और इसी के साथ में जुडिशरी को अपना काम करना चाहिए, तो वो सारी चीजें यहां पर खत्म हो गई। तो इसके चलते कई सारी प्रॉब्लम यहां पर देखने को मिलती है। इंप्लीमेंट जो की जाती है यहां पर बोला जा रहा है कि डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी है यहां पर, वो इसको इंप्लीमेंट करेगी, पर हार्डली कोई ऐसा डीएम होगा जो कि अवहेलना करता है या फिर चुनौती देता है जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को कि हां मैं तेरे हिसाब से काम नहीं करूंगा, मैं अपने हिसाब से काम करूंगा। तो ऐसा कोई नहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। कोई एक आधा 30 मार्क खां डीएम ऐसा होता है जो कि अपोजिशन में जाकर यहां पर एक तरीके से यानी कि अपोजिट में जाके, सॉरी अपोजिशन नहीं, अपोजिट में जाके बोलते हैं कि ये तुम गलत कर रहे हो और ये सही है, ठीक है, क्योंकि उसको पता है कि मास्टर बना रखे हैं तो उनके हिसाब से थोड़ा काम करना पड़ेगा।
सेकंड जो बात यहां पर बोली गई है, पहला तो ये बोला गया इसलिए इसको हटा देना चाहिए क्योंकि ये लेजिस्लेटिव है और एग्जीक्यूटिव के एरिया में जाकर काम करते हैं। दूसरा, कैग के द्वारा इसको बोला गया है कि जो ये फंड है ये प्रॉपर वे में यूटिलाइज नहीं किया जाता है। कई सारे एरिया ऐसे हैं जहां पर 49% यूज किया गया और मैक्सिमम 90% तक यूज किया जाता है, 100% बहुत ही रेयर यूज होता है यहां पर कहीं कहीं पर, तो सारा पैसा ऐसे ही पड़ा रहता है। ये बात कौन बोलता है? Controller and auditor general of India, यानी कि कैग हमारी कंट्री का ये बात बोलते हैं, जो यहां पर एक्सपेंडिचर देखता है। देखिए कैग जो होता है ना, जब तक पैसा खर्च नहीं किया गया तब तक कैग कुछ नहीं बोल सकता है, जैसे ही पैसा खर्च हो जाता है तब कैग एकदम पावर में आ जाता है, ठीक है। तो इसलिए बोला जाता है कि कैग को पावर थोड़ी ऐसे भी दो कि वो ये भी देख सके कि पैसा खर्च कहां पर हो रहा है। तो स्कीम जो है यहाँ पर ये बोलते हैं कि स्कीम जो है वो एक तरीके से बताई तो ये गई थी कि इसलिए बनाई गई थी कि एसेट क्रिएशन कर सके, यानी कि कुछ अच्छा काम किया जा सके, पर लेकिन ये एसेट क्रिएशन नहीं करते हैं, कोई नया काम नहीं करते हैं। ये क्या करते हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसको इंप्रूवमेंट करते रहते हैं, यानी कि एक तरीके से ऐसा नहीं कि कोई नया रास्ता बनाएंगे, नए पंप लगवाएंगे। ये क्या करेंगे, जो पुराने पंप टूटे हुए उनको सही करवाते रहते हैं, पुराना रास्ता टूटा हुआ उसको सही कराते रहते हैं, जबकि ये एसेट क्रिएशन के लिए दिया गया था। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो 707 जो वर्क्स हैं उसमें से 5 जो यहाँ पर 549 जो है, यानी कि 549 जो है, तो लगभग 78% के करीब क्या करते हैं, ये एग्जिस्टिंग जो क्रिएशन है उसी के ऊपर काम करते रहते हैं। और उससे क्या होता है आप लोग समझिए आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं, उसके पीछे ऐसा तो है नहीं कि ये इतने सीधे हैं इसीलिए कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं। मान लीजिए किसी पर्टिकुलर एरिया में कोई खड़ंजा है जहां पर ईंट लगी हुई है, ठीक है, अब ये बोलेंगे हमने इसको डेवलपमेंट कराना है, तो क्या करेंगे, उस खड़ंचे की जो ईंटें हैं वो खाड़ी जाएंगी। लोकल एरिया में जिन जिनके घर के सामने खड़ंचा आ रहा है उनको बोलते हैं कि चलिए आप लोग मिट्टी लेकर आइए, इसके अंदर मिट्टी डालिए, तो उनके द्वारा मिट्टी डलवा दी और वही ईंटें जो है वो फिर से उसके ऊपर बिछा दी जाती है। पर लेकिन जो ठेकेदार होता है उसको, जो बेसिकली कॉन्ट्रैक्टर होता है उसको क्या बोला जाता है कि हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली नई ईंट लगाई है, जो मिट्टी डालने वाले बाहर से लोग लाए गए हैं उनके द्वारा मिट्टी डलवाई गई है। तो ये जो सारा पैसा बचता है यहाँ पर, वो सारा पैसा जाता है यहाँ पर बेसिकली ठेकेदार की जेब में। और ठेकेदार कौन होता है, वो ठेकेदार कोई चेला चपेटा होता है यहां पर जो मंत्री होते हैं उनका, उसके बारे में यहां पर इनके द्वारा बातें बोली गई है। तो बेसिकली बात ये बोली गई कि बेसिकली जो काम किया जा रहा है, मटेरियल भी कैसा यूज किया जा रहा है, सब स्टैंडर्ड वर्क देखने को मिलता है, पेमेंट जो होता है वो भी एक तरीके से अलग तरीके की चीज देखने को मिलती है, कोई अकाउंटेबिलिटी यहां पर नहीं रहती है, क्वालिटी और क्वांटिटी क्या चल रही है उसको कोई चेक करने वाला नहीं है। तो इसके चलते टोटल अगर देखा जाए यहां पर कि 5 दिन से लेकर यहां पर 387 दिनों तक, यानी कि काफी काफी लेट यहां पर काम हो जाता है कई बार, यानी कि डिले भी चलता रहता है, एक एक साल तक यहां पर लेट हो जाता है काम। यूटिलाइजेशन के बारे में बात की जा रही है, ये जो रिपोर्ट है यहाँ पर ये इंडिया स्पेंड के द्वारा यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ministry of statistics and programme implementation के लिए डेटा अवेलेबल कराया गया। क्या था डेटा कि यहाँ पर देखिए पहली बात हो गई कि यहाँ एक तरीके से एग्जीक्यूटिव के एरिया में लेजिस्लेटिव आ जाती है, दूसरी बात हो गई यहाँ पर कैग के द्वारा बोला गया सही तरीके से फंड को यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। तीसरी बात क्या बोली जा रही है, मतलब काम ढंग से नहीं किया जा रहा। पहली दूसरी बात। तीसरी बात क्या की जा रही है, जो यूटिलाइजेशन ऑफ फंड में जो गैप देखने को मिलता है यहां पर, यानी कि कुछ राज्य कैसे यूज कर रहे हैं, कुछ राज्य कैसे यूज कर रहे हैं। अगर यहां पर बात करते हैं किसी पर्टिकुलर ईयर के बारे में, तो यहां पर 542 अगर यहां पर मेंबर हैं, जैसे कि 16वीं लोकसभा के बारे में बात करें तो 298 लोकसभा के मेंबर जो है उन्होंने अपना पैसा ही खर्च नहीं किया, ठीक है। ये अभी फिलहाल प्रेजेंट की लोकसभा के बारे में आप लोग देख सकते हैं। 508 जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है यहां पर, उनके द्वारा 93% जो अपना फंड ही यहां पर यूटिलाइज नहीं किया गया, जो कि अब तक ऐसा का ऐसे ही पड़ा हुआ था। ये टाइम ड्यूरेशन भी बताया गया कब से कब तक का यहां पर देखने को मिल रहा है। रिटर्न नहीं है, बस समझना है आप लोगों को कि फंड यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। 35 मेंबर पार्लियामेंट ऐसे थे जिन्होंने अपना जो फंड था एंटायरली यूटिलाइज किया गया, यानी कि 545 जो लोग हैं उनमें से ओनली 35 लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना फंड पूरा यूटिलाइज किया है। तो समझ सकते हैं कितना अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा रहा है। बाकी यहां पर 1757 करोड़ रुपए जो यहां पर रिलीज किए गए member of parliament legislative fund के लिए, 281 करोड़ रुपए जो थे वो यूटिलाइज किए गए ओनली। तो यहां पर आप लोग समझ सकते हैं कि टोटल मिलाकर 1500 के करीब मोटे मोटे तौर पर अगर बोलूं तो फंड को यूटिलाइज नहीं किया गया है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं क्या कंडीशन चल रही है। 16% मनी जो है वो स्पेंड की जाती है <coughs> एक साल के अंदर नॉर्मली। क्या हो गया, <coughs> ठीक है, तो काफी बड़ी बात है। तो फंड का यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है ढंग से। चौथे नंबर की बात अगर आप लोग देखेंगे, ये काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको ध्यान से सुनिएगा। चौथे नंबर पर बोला गया कि जो ओपिनियन मेकर है, यानी कि एक तरीके से ये पैसा जाता कहां पर है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को पैसा मिल गया, वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को बोलेंगे ये पैसा कहां पहुंचा दे, जो हमारे ओपिनियन मेकर है, ओपिनियन इन्फ्लुएंसर है, यानी कि जो इनको वोट दिलाने का काम करते हैं उनको पैसा पहुंचा दो, फेवरेट कॉन्ट्रैक्टर को पैसा पहुंचा दो। तो दोनों कैटेगरी कई बार ओवरलैप भी होती हुई नजर आती है। यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह कई बार जो कॉन्ट्रैक्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा, या तो कोई रिलेटिव होगा, या कोई रिश्तेदार होगा, कोई दोस्त होगा, या फिर कोई ऐसा होगा जिसके ऊपर उनको कॉन्फिडेंस हो। तो दोनों का लिंक रहता है। यानी कि ठेकेदार को बोलेगा मैं तुझे 1 करोड़ रुपए का ठेका दिला रहा हूं, तो यहां पर काम कितने का होना चाहिए, काम होना चाहिए ग्राउंड लेवल पर 10 लाख रुपए का। तो बाकी के 90 लाख रुपए बच गए। 90 लाख रुपए में से 20 लाख तुम्हारे और बाकी के 70 लाख रुपए मुझे पहुंचा देना कैश में, ठीक है। तो ये इनडायरेक्ट वे में फाइनेंशियली एक दूसरे के साथ में लिंक रहते हैं, तो डायरेक्टली पैसा अपनी पॉकेट में नहीं लेके जाते हैं, इनडायरेक्ट वे में यहां पर ये पैसा मेंबर ऑफ जो लेजिस्लेटिव जो पार्लियामेंट है उनके पॉकेट में पहुंच जाता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर, इसलिए यहां पर इस स्कीम को सस्पेंड कर देना चाहिए। फाइनली सबसे इंपॉर्टेंट बात बोली गई है, ये MPLADs जो स्कीम है जब से आई है 2002 में, 2003 में, 2004 में, 2005 में, अलग अलग टाइम पर सुप्रीम कोर्ट में पहुंची। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी यहां पर इसके ऊपर ढंग से जो डिसीजन लिया गया ओल्ड पिटीशन को काउंट करते हुए, ये मई 6 2010 में इसका डिसीजन लिया गया। पर लेकिन जो राइटर हैं वो कह रहे हैं कि all due respect to the Supreme Court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो है हमारा उसकी पूरी रेस्पेक्ट करते हुए फिर भी मुझे ये बात बोलनी पड़ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बार भी जो ग्राउंड सिचुएशन थी, सिचुएशन जो प्रिविलेंट थी फील्ड में, लो लेवल पर जो केस ऑफ मिसयूज था उसको एक बार भी नहीं देखा, बस ऐसे ही ऊपर ऊपर से रीजन सुना दिया और कॉन्स्टिट्यूशनली इसको एक तरीके से वैलिड करार रखा। वरना ये स्कीम बहुत पहले हट जानी चाहिए थी। अगर यहां पर कैग की रिपोर्ट के हिसाब से बात करते, नीचे जिस तरीके से करप्शन हो रहा है उसके हिसाब से बात करते, ये स्कीम आगे चलने लायक थी ही नहीं, पर फिर भी ये कंटिन्यू रही। तो ऑडिट रिपोर्ट के हिसाब से देखते तो अब तक ये स्कीम हट जानी चाहिए थी। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है यहाँ पर कि यहाँ पर इस तरीके से काम चला, ये ऐसे नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट को भी कहीं ना कहीं ये आलोचना कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने भी चीजों को ढंग से नहीं देखा, इसलिए यहां पर ये आज तक चीजें चल रही हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन आप लोग लिख सकते हैं कि MPLADs जो है ये सस्पेंड होनी चाहिए और why it must go, यानी कि ये क्यों जानी चाहिए, ठीक है, ये ऐसा क्यों जानी चाहिए कि ये यहां पर नहीं रहनी चाहिए। तो दो क्वेश्चन है, कोशिश कीजिएगा एक तो कम से कम लिखिए जो भी आप लोगों को सुटेबल लग रहा है। क्वेश्चन आप लोगों को टेलीग्राम पर भी पोस्ट करता हूं, वीडियो के नीचे भी पोस्ट करता हूं, इसी के साथ में फेसबुक पर भी पोस्ट करता हूं, जहां पर भी आप लोगों को सुटेबल लगे क्वेश्चन लिखने की कोशिश जरूर कीजिए, ठीक है। आइए अब क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर जो आप लोगों से लास्ट वीडियो में पूछा गया था। क्वेश्चन है यहाँ पर इशिकुल लेक के बारे में बोला जा रहा है कि ये यहाँ पर Tian Shan mountain in eastern Kyrgyzstan में आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। दूसरा बोला गया यहाँ पर ये जो है 7th deepest lake है वर्ल्ड के अंदर में। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? 1 2 बोथ नाइदर 1 नो 2। सही आंसर क्या है? A B C F D। सही आंसर है सी, दोनों स्टेटमेंट सही है यहाँ पर। सबसे पहले तो ये किर्गिस्तान वाले एरिया में आप लोगों को देखने को मिलती है। एक बार देख लेते हैं अपनी कंट्री कंपेयर में आप लोगों को एरिया का पता होना चाहिए किस एरिया की बात की जा रही है। अपनी प्यारी कंट्री हो गई यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया जिसके बारे में बात की जा रही है। सही बात है, यहाँ पर जो किर्गिस्तान में है 6200 स्क्वायर किलोमीटर की यह एरिया है, लेंथ जो है 182 किलोमीटर, मैक्सिमम जो डेप्थ है वो 700 मीटर के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो किर्गिस्तान में ईस्टर्न साइड में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बाकी 7th deepest और 10th largest lake है वर्ल्ड में अगर देखेंगे, और सेकंड जो लार्जेस्ट सलाइन लेक है यहाँ पर ये आफ्टर कैस्पियन सी, यानी कि कैस्पियन सी के बाद में सबसे ज्यादा यहाँ पर ये खारी लेक आप लोग बोल सकते हैं। तो ये है आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। लेक्चर लाइक तभी कीजिए अगर आप लोगों को पसंद आता है, अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिए, और डिसलाइक क्यों के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए ताकि आने वाले टाइम में लेक्चर को और ज्यादा इंप्रूव किया जा सके। टेलीग्राम से जाकर PDF download कर लीजिएगा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।